जोशीमठ दौरे के बाद कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष Karan Mahara दिल्ली दौरे पर पहुँचे और प्रभारी देवेंद्र यादव से मुलाकात किया। इसके साथ ही और भी कई वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात Karan Mahara ने की है और आगे की रणनीति को लेकर चर्चा हुई है। इस वक्त हमारे साथ Karan Mahara खुद मौजूद है बातचीत के लिए। सर, आगे क्या रणनीति कांग्रेस पार्टी की रहेगी, चूंकि अब मुख्यमंत्री भी पहुँच चुके हैं, रात्रि विश्राम भी हुआ है, आज भी जोशीमठ में रहने वाले हैं, बैठक करने वाले हैं, क्या रणनीति कांग्रेस पार्टी की रहेगी?
ये कांग्रेस के दबाव का नतीजा है जो हमने लगातार वहाँ अपने नेताओं का वहाँ हमने कैंप करवाए। पहले दिन प्रीतम सिंह जी को डेलीगेशन के संग वहाँ थे, उसके बाद गणेश गोदियाल जी, हरीश रावत जी, अनुकृति गोसाई वहाँ रहे, फिर मैं उनके संग सम्मिलित हुआ और छः बजे तक नौ तारीख को मैं वहीं था शाम को। उस उस दिन वहाँ सुमित हृदय जी और हमारे सूर्यकांत धस्माना जी, वहाँ अन्य लोग भी हमारे कैंप करके रखे थे। सुमित्र बुल्ला जो यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, सोनिया आनंद जी और उसके बाद मनीष खंडूरी जी वहाँ तीन दिन से लगातार कैंप कर रहे हैं। और ये छोटी मोटी बात नहीं है। अब पैनी दृष्टि, और जब हमने छः तारीख से मुख्यमंत्री से समय मांगा और दस तारीख तक समय नहीं था, कांग्रेस ने दबाव के लिए उनके घर का घेराव किया। उसके बाद मुख्यमंत्री ने मिलने का समय दिया और कांग्रेस ने ही ये सुझाव दिया कि या तो मुख्यमंत्री को या मंत्रिमंडल के एक पूरी टीम को वहाँ कैंप करना चाहिए और लोगों के बीच में रह के राहत कार्य का जायजा लेना चाहिए, लोगों को ढाढ़स बताना चाहिए। तो मैं कहना चाहूँगा कि हमारे सुझाव को उन्होंने माना, उसके लिए हम उनको धन्यवाद देते हैं और उन्होंने कैंप किया, लेकिन उनको अपने जबान का पक्का होना चाहिए, अपने वचनों का पालन करना चाहिए। मुख्यमंत्री ने कहा था हमने एनटीपीसी के प्रोजेक्ट को रुकवा दिया है अभी फिलहाल और वहाँ कोई भी निर्माण कार्य नहीं हो रहा, जबकि पत्रकार साथियों ने रात के दो बजे ग्यारह तारीख को एक वीडियो शेयर किया है जिसमें वहाँ अभी भी एनटीपीसी की टनल में काम चल रहा है, जो अपने आप में दुखद है और लोग इससे आक्रोशित हैं। हमने उनको दो तीन और सुझाव दिए जिसमें एक में अमल उन्होंने किया। हमने कहा था पाँच हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता जो आप दे रहे हैं कम है, तो उन्होंने उसको पचास हज़ार रुपया सामग्री को, घर के सामान को शिफ्ट करने के लिए और एक लाख रुपया फौरी सहायता के रूप में किया। हम उसके लिए उनको धन्यवाद देते हैं। लेकिन वन टाइम सेटलमेंट की जो डिमांड है हमारी और संघर्ष समिति की, उसका उनको पालन करना चाहिए, जो क्योंकि बद्रीनाथ का हिस्सा है जोशीमठ। बद्रीनाथ भगवान बद्रीनाथ में रहते हैं छह महीने, छह महीने जोशीमठ में रहते हैं और नरसिंह भगवान जी का वो घर है। हमने उनसे ये कहा कि जिस तरीके से बद्रीनाथ में आपने मॉडल को स्वीकृति दी कि छिहत्तर लाख रुपया प्रति नाली के हिसाब से वन टाइम सेटलमेंट किया, वही हक हमारे जोशीमठ के लोगों का है, वहाँ भी उसी तर्ज पे मुआवजा दिया जाना चाहिए।
गृह मंत्रालय भी बताया जा रहा है कि थोड़ी देर बाद जोशीमठ को लेकर बैठक करने वाला है। लगातार जो सरकार का पक्ष है, बीजेपी का पक्ष है, उसके मुताबिक कि सरकार तत्पर है, वहाँ से लोगों को निकाला जाएगा, सुरक्षित स्थान पर पहुँचाया जाएगा, मुआवजा दिया जाएगा। आप लोग बेवजह विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, बीजेपी आरोप लगा रही है।
देखिए, विपक्ष का काम है सरकार के कामों पर नजर रखना और उनको दबाव में लेना ताकि काम सही से हो सके। रिहानी की घटना को दो साल हो जाएँगे सात फरवरी को, जब टनल में बहुत बड़ा फ्लड आया था और कई लोग उसमें मरे, मशीनें वहीं बंद हैं, तो उसके बाद भी सरकार नहीं चेती। सात महीने पहले वहाँ का जो अस्पताल है, नागरिक चिकित्सालय, उसमें क्रैक्स आए, वो धंस रहा था, उसके साथ में लगा हुए वार्ड के मकान टूट रहे थे। हमने खुद, मैंने स्वयं मुख्यमंत्री को उसमें चिट्ठी दी थी, लेकिन उसमें कोई कार्रवाई नहीं हुई। तात्कालिक विधायक जो महेंद्र भट्ट जी हैं, वर्तमान में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, वो कोई कार्रवाई नहीं करवा पाए। और इस घटना में भी तीन तारीख से लगातार लोग वहाँ आंदोलन कर रहे हैं, उससे उन्नीस दिन से आंदोलन और तीन तारीख को तो बहुत बड़ी घटना घटी, कई घरों में एकदम तेजी से टूट फूट होनी शुरू हुई थी। और महेंद्र भट्ट जी जो वहीं के रहने वाले हैं, जो वहाँ के विधायक रहे हैं, प्रदेश के अध्यक्ष हैं, उन्होंने नौ तारीख को वहाँ प्रवेश किया। नौ तारीख तक वो क्यों नहीं गए, इससे समझा जा सकता है कि सरकार कितनी गंभीर थी। पीएमओ अगर मीटिंग कर रही है, निगरानी करेगी और कुछ करेगी तो हम उसका स्वागत करेंगे। लेकिन मैं ये भी कहना चाहता हूं कि एक तरफ बनभूलपुरा की घटना में जिस दिन हाईकोर्ट का डिसीजन आया, सरकार ने तुरंत उसी दिन कैबिनेट बुला के निर्णय किया कि हम रेलवे के अतिक्रमण के मामले में नहीं बोलेंगे। तो लेकिन ये जोशीमठ की इतनी बड़ी घटना घट गई और इस समय पूरा हिमालय जो है, नया हिमालय जो है वो दरक रहा है, सरकार को अभी तक फुर्सत नहीं मिली कैबिनेट बुलाने की। हमने उसकी भी डिमांड रखी है और सुना है कि अब कोई डेट फिक्स हुई है। तो लेकिन जब विपक्ष कह रहा तब आप कर रहे हैं। आपने जैसे बनभूलपुरा में 24 घंटे के अंदर कैबिनेट की थी, जैसे ही ये घटना घटी थी और लोग मसाल जुलूस लेके निकले थे, आपको उसी दिन कैबिनेट बुलानी चाहिए थी। क्यों सरकार कैबिनेट नहीं बुलाई?
आपको लगता है करण जी की दबाव की वजह से, कांग्रेस पार्टी की दबाव की वजह से, चूंकि लगातार आप लोग आवाज उठा रहे हैं, वहां पर पहुंच रहे हैं, सरकार के खिलाफ बोल रहे हैं, इसी वजह से मुख्यमंत्री तत्पर हुए हैं, केंद्र सरकार तत्पर हुई है। इसके साथ ही एक और सवाल है कि आप दिल्ली पहुंचे, राष्ट्रीय अध्यक्ष लगातार आपसे बातचीत कर रहे हैं, मौजूदा स्थिति को समझ रहे हैं, आगे पहुंचकर जोशीमठ जाएंगे, क्या रणनीति कांग्रेस पार्टी की रह, रहने वाली है आने वाले दिनों में?
कल की जो बैठक थी उसमें आदरणीय खड़गे जी ने चिंता व्यक्त की थी, राहुल गांधी जी ने भी चिंता व्यक्त की और सोनिया, राहुल जी, प्रियंका जी पहले ट्वीट कर चुके, खड़गे जी प्रेस कर चुके, पवन खेड़ा जी और मैं, हमारे देवेंद्र यादव जी प्रभारी ने प्रेस की थी। वो जानना चाहते थे ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं। मैं स्वयं वहाँ था तो मुझे उसके लिए बुलाया। साथ में उन्होंने मेरी कुछ लोगों से बातचीत कराई, जो लोग वहाँ राहत सामग्री पहुँचाना चाहते हैं करेंगे। तो कांग्रेस एक तरफ सरकार के कदमों की ओर को पैनी दृष्टि रख रही है, दूसरी तरफ हम किस तरीके से वहाँ के लोगों को राहत पहुंचाएंगे उसके लिए भी हमारे कार्यक्रम बन रहा है। हमने कंट्रोल रूम बनाया है और उसको लेकर भी मेरे से जानकारी ली गई कि क्या कर रहे हैं और उन्होंने जो मदद यहाँ से वो हमको करवा रहे हैं उसके बारे में भी उन्होंने जानकारी दी और जल्दी ही कांग्रेस वहाँ लोगों को राहत सामग्री भी पहुँचाने का काम करेगी। और मनीष खंडूरी जी लगातार ग्राउंड जीरो पर बने हुए हैं, वो वहाँ पैनी दृष्टि रख रहे हैं और देख रहे हैं कि वहाँ क्या हो रहा है।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। देखिए, साफ तौर पर कांग्रेस पार्टी का कहना है, प्रदेश अध्यक्ष Karan Mahara है जिनका कहना है कि सरकार पर नजर कांग्रेस पार्टी रखेगी कि किस तरह से आने वाले दिनों में जोशीमठ को लेकर सरकार काम करे। इसके साथ ही राहत बचाव कार्य भी लगातार कांग्रेस पार्टी जोशीमठ में करेगी। कैमरा पर्सन रोहित के साथ स्वाति पाठक, Bharat Samachar, दिल्ली।